सो वेलकम टू मैं चैनल के एस चिकन आज हम आपके लाइब पर इसे फ्लेच कलेक्शन तो स्टार्ट करते हैं यह है शौड कुरती कॉटन की कुरती है मलमल क्लॉथ की एकदम नीट वर्क के साथ हो गया ऐसा देख सकते हैं योग के साथ वर्क है पुरा बेल स्लिप के साथ है बहुत ही नीट वर्क के एकदम फाइन चिकन कारी के साथ है आप देख सकते हैं इस टाइप के नीचे बॉर्डर हो गया ऐसा फ्रॉक स्टाइल नीचे से हो गया एलाइन शेप पे होगा बहुत खुबसूरत वर्क बना है चिकन के एकदम फाइनेस्ट वर्क में आता है घास इसको अरजिस्ट कर सकते हैं आप साइट से टाइट कर सकते हैं योग वाइस बहुत खुबसूरत पीस है बहुत ही नीट फर्क बना हुआ है पुरी हाथ के कड़ाई है और यह देख सकते हैं इसा पुरा यह पास करके दिखाता है उनक्तम नीट वर्किंग है पुरा यह नी लिखाते हैं, आपका निक्स्ट जो होगा आपना वो इस टाइब काटन पर कुरता आएगा यह कॉर्टन का कूरता है यह वाइल होता है कि यह देखते हैं यह आप ऐसा लाइट वेट होता है समस्ट ले स्पेशल चिकन का जो मेन फैब्रेक होता है आपने देखा होगा जातर चिकन का जितना भी वर्क होता है वो इसी फैब्रेक पर देख सकते हैं यह पुरा दर्ज के साथ वर्क है पुरी चिकनकारी हाथ की कलाई है और जो ऐसा आप देखने कॉम्बिनेशन बीज में स्ट्रिप्स आई है वाइट कलर की वो दर्ज का वर्क है लापता है तो दर्ज का वर्क है उपर नेकाब देख सकते हैं यह पूरा हाथ से बनता है यह देख सकते हैं पास से आप देखिए यह पूरा तुरपाई से बनता है हाथ की कलाई है इसको काटके कबला उसको फोल्ड करके तब फिर तुरपाई होती है डिखने पर नीट वर्क बनाएं टाइम टेकिंग होता है शिलिप से यह वी दर्श का वर्क है इसमें दर्श का वर्क है इसमें भी दर्श का पर के Contrast कॉबिनेशन पर बनाया है ऐसा बेक इसका होगा बैक पर दिख सकते हैं पर बैक पर बूट आएगा के रिश्ट्टाइल प जरेगा Greenish Blue है उसके बाद यह आएगा Blue Color होगा Royal Blue कलर आएगा फिर यह प्रिस्ता ग्रीन कलर होगात प्रिस्ता गूरर के बाद हो बैल्योट के ब्लू आएगा साफ् conséquent कॉंट्रास्ट कॉंबिनेशन होगा ये पीच कलर होगा पीच के बाद ये आएगा आपका दूसरा ये लेमन येलो कलर होगा ग्रीन कॉंबिनेशन के सबसे अच्छे कॉंबिनेशन होते हैं उसके बाद ये वाइट पे ग्रीन आएगा वाइट ग्रीन कॉंबिनेशन एक ये ब ग्रीन कलर मोणा के यह गाज़री कलर आएगा घाज़री इन बूझ ब्लू अन फिर यह एगा लेमन येलो कलर होगा बहुत ही खुबशुरत पीस है देख सकते हैं पुरीे नीट लिग के साथ है दरज का वर्ग है कंट्रास कॉंबिनेशन है फिर यह अगला सेग्मेंट इसका आएगा अनारकली हो गया ऐसा देख सकते हैं योग की अनारकली है शिफॉन फैब्रिक है जोजट शिफॉन पर योग पैटन के साथ है योग पैटन होगा नीचे कली होगी बहुत नीट वर्क है पूरा बटन के सा साथ आएगा ट्रेंड में हैं बहुत चला है बहुत पसंद करते हैं लोग इसमें कलर्स बगेरा और है आपकी ऐसे परफिल कलर आएगा लाइट पॉपल कलर है यह वाइन गलर था इसका बैक आप देख सकते हैं स्टाइब का बैक है फ्रंट बैक बोट साइड एक जैसा वर होगए heeft je को दिक सकते हैं फिर यह फॉपल कलर हैं बहुत सारे लन है इसमें आपको दिखाते हैं वन बाइं एन ये ब्लैक आएगा बहुत निट वर्क आपके मोविज पिंक है यह ब्लैक एंद प्रिया वाइट पर वाइट अज्ञानी ग्रीन कलर होगा यह हूं अद यह है मजंटा कलर होगा तोड़ा रेफ्लेक्ट कर रहे हैं यह पीच कलर होग ऊरेंज इस पीछ है यह ब्रय डेट कलर है ग्रीन कलर आएगा अन्द फिर यह Royal Blue color है, उसके बाद यागा, Onion Pink color है, सारे अलग-अलग color है, bottle green होगा यह, baby pink color आएगा, यह रेट पे white आएगा, अगें, यह आपका green आएगा, उसके बाद यह peach color tone पे tone होगा, sea green color होगा, बहुत खुबसूरत piece है, और यह wine color, dark wine color है, अन फिर गाजली एंग, इसके बाद यह रामा ग्रीन ग्रइन, ए मन घल कलर है, ऐ्य यल्लोड स्ट ये यल्लोड ऐयलो एगा,色बन यह ब्रू झाइगा इसके बाद ये बेच कलर होगा और ये ब्लैक कलर आएगा लेमन कलर होगा रेट कलर होगा और ये पीछ कलर होगा लाइट पीछ कलर है, ब्राउन कलर है फिर मस्टर्ड येल्लो आएगा और फिर ये अगेन ये ग्रे कलर होगा ग्रीन कलर होगा This will be a brown colorاذ, you will find wine color, yes, sc추 let the cup material can bring in lid. 635 Leil Qiak hiahave work. चEEET का करी के साथ इतमें गोटा पती का वरक होगा और अपने सीक्टिक है आपको अन्दर से भी दिखा सकते हैं । जैसा वरक आएगा अंदर बॉडी में ऐस टाइब का वरक आए कहीं चाड़ी के साथ होगा बूटियां होंगी अंदर बूटी होगी पुरी साड़ी में वरक होगा और यह आप ने देखा यह जैसे यह बूटियां और आपको पसंद आया है तो आप जरूर हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें क्लेक्शन के लिए आप में कॉल एन वोट्सेब कर सकते हैं अगर आपने इभी तक हमारे फेजुब पेज को लाइक नहीं किया तो जाके आप लाइक करें डिस्क्रेप्शन में आपको लिंक बिले क्ष़ झाल इए लिए पहर लिंकषा जल झाल जला युव आपन्सbon llegar हो झाल झाल झाले जचा लितंग हैं जल झाल आपको लिए।